नमस्कार दोस्तों, KChannel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी अपनी स्किन को ग्लोइंग और चमकदार बनाना चाहते हैं तो शहनाज हुसैन द्वारा बताए गए ब्यूटी टिप्स और फेस पैक मैं आपके लिए आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने चेहरे पर ग्लो ला सकते हैं और अपनी त्वचा पर निखार पा सकते हैं। दोस्तों, हल्दी त्वचा के लिए बहुत अच्छी होती है। हल्दी बढ़ती उम्र के लक्षणों को भी कम करती है और ज़्यादातर घरों में हल्दी का इस्तेमाल त्वचा को निखारने के लिए किया जाता है। हल्दी कई तरह के त्वचा की देखभाल के लिए फायदेमंद है। ये पिंपल पैदा करने वाले बैक्टीरिया को मारता है और स्किन ऑयल को भी कंट्रोल करता है, जिसकी वजह से त्वचा पर मुहासे और पिंपल्स नहीं होते हैं। हल्दी दाग धब्बों को भी दूर करता है और आपकी स्किन में चमक और निखार लाता है। शहनाज हुसैन जी ने दही को लेकर बहुत से सौंदर्य प्रयोग किए हैं जो हमारी त्वचा के लिए बहुत ही लाभकारी हैं। दही त्वचा को पोषण देने के लिए बहुत लाभकारी है और त्वचा को चमकदार बनाने के लिए आप इसे घर पर ही उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप दो चम्मच दही में थोड़ी सी हल्दी मिलाएं और चेहरे पर इससे मालिश करें। अच्छी तरह से कुछ देर मालिश करें। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो बेजान त्वचा के उपचार में मदद करता है और कुछ देर मालिश करने के बाद आप इसे साफ पानी से धो लें। इससे आपकी झुर्रियां भी कम होंगी और त्वचा में बहुत ही अच्छा निखार आएगा। शहनाज हुसैन द्वारा बताया गया जो फेस पैक अब मैं आपको बताने वाली हूँ, इससे आपके चेहरे में बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा और आपकी स्किन चमकने लगेगी। इसके लिए आपको बादाम पीसकर उसका पाउडर बना लेना है और दही और शहद, इन तीन चीजों की आपको जरूरत होगी। थोड़ा सा आप शहद लें और उसमें थोड़ा सा बादाम पाउडर मिलाएं और थोड़ी सी दही ऐड करें। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब आप इसे अपने चेहरे और गर्दन पर लगाएं। कुछ देर इसे ऐसे ही लगा रहने दें। जब ये सूख जाए तो गीले हाथों से एक दो मिनट आप अपने हल्के हाथों से मसाज करें। इसके बाद आप अपने चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। इसे आप हफ्ते में दो से तीन बार लगाएं। ये आपकी त्वचा को निखारेगा और चमक लाने के लिए भी बहुत अच्छा उपाय है। आप इसे एक बार जरूर ट्राई करें, बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा। I hope beauty expert Shahnaz Husain ji के ये स्किन केयर टिप्स आपके लिए लाभकारी साबित हुए होंगे और आप इनसे लाभ लेंगे। इसी तरह की और वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। जाते जाते एक लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।